श्रीनाजी गुरुजी गोलाखादेश, माभगवती कोलाखादेश, साबर मंत्रों में बहुत प्रकार के मंत्र होते हैं, मुख्यता जिसमें पाच मंत्र माने जाते हैं, प्रवल साबर, बर्वर साबर, बर्राटी साबर, ओड़या साबर, डार साबर, तो जब मैंने साबर मंदर का प्रकार बताया था, तो किसी एक साधक ने मुझे ऐसा लिखा था, कि गुरुजी ऐसा क्या साधना जिसमें की, भगवान को ही आप बुरा भला बोलो या भगवान से सौधा करो, जिसे बराटी है, बराटी का जो भाषा होता है वो काफी तीवर होता है, और अगर गुरु मुखी है तो इसका बड़ा जोरदार प्रभाव होता है, बरभर साबर मंतर जैसे तो बरभर में भगवान से या शक्तियों से सौधा होता है, तो उन्होंने बोला ये तो सही नहीं ह तो आज मैं जो आप लोगों को बताने वाला हूँ, वो है, जो सात्विक मंतर होते हैं, वो अगर आपके सिद्ध ना हो रहे हो, ठीक है, जो संस्कृत के मंतर हैं, वो अगर आपके सिद्ध ना हो रहे हो, तो उन मंतरों को बलपूरवक कैसे सिद्ध करवाला है, हाँ, सात् में आप लोगों को विधान बताऊंगा देखो मंत्रों का जो सिध्धी का प्रक्रिया होता है जो सात्विक मंत्रों के सिध्धी का प्रक्रिया है उसमें पुरुष्चरन होते हैं पुरुष्चरन का मतलब क्या होता है पूर्वाचरन पूरवा का मतलब भूमिका ठीक है, सिद्ध करने के लिए जो जो आपको शुरू से जिन नियमों का पालन करना उसको पुरवाचरन बोलते हैं तो पुरवाचरन के 5 अंग माने ज्याते हैं, सबसे पहला होता है जब जो आप जाप करते हैं, दूसरा होता है होम, यह दो चीज तो आप लोग perfect करते हैं हम सभी सादक, जब और होम ही करते है, दशान सहवन करती है, जब कतलिया हो गया, नहीं, इसके बाद होता है तरपन, तरपन मतलब जल में जो क्रिया की जाती है, किसी भी मंत्र को साधने के लिए उसके शक्ति को जगाईए और उसके बाद ये पांच चीज कीजिए, अगर सात्विक मंत्र है, तो उसके और भी इनियम होता है, जैसे आपको बिस्तर पे नहीं सोना होता, आपको हमेशा प्रिथिवी पर सोना होता, अच्छा ये होता है, कि जहां आप साधना कर रहे हो, वहीं पर सोई, जितने दिन आप साधना कर रहे हैं, तब तक आपको ब्रहमचरेका पालन करना चाहिए, मौन, जादा साधा इंसान को मौन रहना चाहिए, और उसके बाद जो मन की विरक्तियां हैं, उस पर पूरा काबू होना चाहिए, ठीक है, तो ये कुछ चीजें हैं, जिसको अगर आप फॉलो करते हैं, तो आपका जो भी मंत्र है, वो सिध्ध हो जाता है, लेकिन कई लोग जिनका कभी भी मंत्र सिध्धी नहीं होता, वो चार बार कर ले, पांच बार कर ले, तो सबसे पहले तो बात ये है, कि जो संक्या सिध्धी की है, जो सतियुग में या द्वापर में जो किताब लिखे गए, या त्रेता में जो किताब लिखे गए, उसमें और अभी में जा वो 16 का चारगुना होगा समझ रहा है तो टूदी पावर फोर हो गया है तो इतना जाब संख्या आपको बढ़ाना होगा साधना को सिद्ध करने के लिए रात में तीन से सुभा के बारा बजे तक आप सात्विक मंदर की साधना कर सकते हैं अगर साबर करते हैं तो हम ठीक आए है वो सब आप और हम सब ही करते हैं ताकि साधना सिद्ध हो जाए लेकिन यह सिद्ध है इतनी असानी से प्राप्त होती नहीं है तो क्या है कि आप कितने भी अच्छे तरीके से साधना करिए मंत्र जाप कीजिए कुछ ना कुछ ऐसी तूटी रह जाती है जो तूटी एक आम इंसान समझ नहीं पाता है तो उस मंत्र दोश का निवारन होता है आपका मंत्र सिद्ध नहीं हो रहा है इसका मतलब कहीं न कहीं कोई न कोई मंत्र दोश है उस तिती में उस मंत्र का निवारन होता है उस दोश का निवारन होता है और इसका छे तरीके से निवारन हो होता है और जैसे मैं हमेशा बताता हूँ कि किसी भी क्रिया को करने के लिए बिल्कुल medical science के procedure में जाना चाहिए अगर सरदर्द कर रहा है तो पहले disprin लीजिए जो हलकी दवाई है फिर brufan लीजिए उसके बाद injection लीजिए ठीक है ऐसा नहीं करिएगा एक ही बार injection ले लीजिए तो हो सकता रियाट खर जाए तो वैसे ही 6 stage है अगर आपका मंत्र सिद नहीं हो रहा है तो मैं एक एक करके ये 6 stage आपको बताता हूँ पहले stage जो है उसको कहता है भ्रामण अगर आपका मंत्र आप हर विधी विधान कर रहा है आपको चूक नहीं पता चल रहा है तो फिर आप भ्रामण का प्रयोग करेंगे भ्रामण के प्रयोग में क्या होता है जो भी आप मंत्र की सिद्धी कर रहे हैं जो भी आपका मंत्र है उसके प्रतेक अक्षर के पूर्म में यंग बीज लगेगा यम ठीक है और इस मंत्र को अस्ट गंद जो होता है अस्ट गंद से एक भोज पत्र पर लिखिये ठीक है बास के कलम से या फिर चमेली के कलम से हाँ उस पर उस मंत्र को लिखिये ठीक है और फिर उसको वो जो भोज पत्र है उस मंत्र को दूद मधु और पानी में डुबो कर किसी एक बरतन में फिर आप रखिये जब भी आप फि तो इस कारे को हर बार आपको करना है, और एक मंत्र की जैसे ही आपकी सिद्धी हो जाती है, उसके बाद इसका विसर्जन कर देना है, उसके बाद एक मंत्र का आपने सिद्धी शुरू किया, इसको एक बार करिए और उसके बाद फिर इसका विसर्जन किजिए, फिर दूसरे म कंडिशन में आप रोधन का प्रयोग करेंगे अगर रोधन का प्रयोग होता है तो इसमें क्या करना होता है कि जो आपका मंत्र है उसके आगे और पीछे आप ओम लगा कर जाप करते हैं मंत्र मान के चलो औम भूरब्वसवा है तो औम फिर ओम भूरब्वसवा ठीक है और अंत्र में फिर ओम लगेगा इस से भी बात ना बने तो फिर मंत्र वशिकरन होता है नाल चंदन लिजये जिसको रक्त चंदन भी बोलता है हलती लेजिए मैंसिल लीजे और धतूरे लीजे इन सब को पीस करके गुलाब जल में मिला करके एक सियाई बनाईए फिर जो मंत्र है उसको लकडी के कलम से भोजपत्र पर लिख करके चांदी या तामबा का एक ताबीज बना लीजे ठीक है उस ताबीज में इस भोजपत्र को बंद करके डाल दीजे और फिर उस ताबीज का अच्छा से धूप दीप दीखा करके उसको अपने गले या फिर हात में धारन कर लीजे इतना करने से इसको करने के बाद फिर से जब आप पूरा मंत्र जाप और हवन मार्जन सब करे तो आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा अब भी सिद्ध नहीं हुआ तो तीसरे चरण के बाद भी सिद्ध नहीं हो रहा है तो जो मंत्र इसको पिंडिन करता है पिंडिन में क्या करना होता है जो मंत्र होता है उसका उल्टा जब होता है ठीक है जैसे अगर ओम भूर वह स्व से आप जाब कर रहे हैं इसके साथ ही एक आख लिजेगा आख का जो दूध होता है उस पर इस मंत्र को भोज पत्र से लिख लिजेगा और अपने बाएं पैर के नीचे रख लिजेगा मतलब आज उसको दाब देना है तो एक तरफ से उल्टा मंत्र जपेंगे दूसरा तरफ आख के दूध से भोज पत्र पर उस मंत्र को लिखके अपने बाएं पैर से उसको दाबे रखेंगे ऐसा करने से वो मंत्र सिद्ध होता है इस उपाई से मंत्र सिद्ध ना हो तो पांचवा हो पाए इसको सोशन करते है नाम ही इसका सोशन है ठीक है जो मंत्र है उसके आगे में वायू बीज यम लगाएंगे ठीक है उसके बाद इसका पूरा जाब करेंगे फिर इसका दशान सवन करेंगे दशान सवन करने के बाद जो हवन से जो भस्म की प्राप्ति होगी उससे भोज पत्र पर जिस मंत्र की सिद्धियम करना चाहरा है उसको लिखेंगे उसके तो मूल मंत्र जो भी है उसके आसपास वाला जो बीज है जैसे एम है क्लिम है सो है जोड़कर जब करिएगा और गाय के दूद और मधू को मिला करके भोज पत्र पर मंत्र लिखिएगा और उसको फिर हाथ में बांद लीजेगा एक ताबीज में ऐसा करने से यह मंत्र पक्का सिद्ध होगा छे अलग अलग विधान और छे अलग अलग विधान जवड़दस्ती मंत्र सिद्ध करने के लिए के मतलब अगर देवताओं की सिद्धी में उनकी सेवा में कुछ काम आपका वो मंत्र सिद्ध हो जाएगा चलो एक बोनस देता हूं एक और विधान उसको दाहन करते हैं कि दाहन में क्या होता है कि जितने अक्षर हैं मंत्र में जितने भी वर्ट्स हैं सब के आगे में रम लगेगा मतलब ओम रम ओम भूर ओम भौ ठीक है और इसको जब करना ह ठीक है इसके साथ में पलास और खाकरे का बीज का जो तेल होता है उससे भोज पत्र पर मंत्र को लिखिए और ताभी इसके रूपने उसको धारन कीजिए यह अचूग उपाय है लेकिन इस उपाय को शुरुवात में नहीं करते हैं रम बीज का उपयोग शुरुवात में करते हैं जो रम बीज के बारे में जानते हैं उनको पता होगा कि रम बीज का शुरुवात में उपयोग क्यों नहीं होता बहुत उग्र बीज है तो छे बोलके मैंने आप लोगों को साथ उपाय ऐसा बताया जिससे आप मंत्र में तुटी मंत्र विधान में तुटी होने के के बाद भी जिसको अंग्रेजी शब्द में हम बोलते हैं कि कवर अप कर लेना है तो कवर अप करके और उसके बाद उसकी साधना करते हैं ठीक है यह साध्विधान हो गए इससे आप लोग सब जो भी मंतर के पीछे आप पड़े हुए हैं उसको सब सिद्ध करिए और उस देवी और देव कृपा का जो भी फल है उसका आप लोग उभोग की लिए ऐसे मेरी कामना है इस महीने 24-25 तरीक को शिवपूरी में शिविर लगेगा जिसको आना है 20 लोगों की इस बार इंट्री है तो वो वेबसाइट पे जाके रेजिस्ट्रेशन कर सकता है यह वाटसप पर मुझसे पूच सकता है कि कैसे रेजिस्ट्रेशन होगा शिविर में हवन का तौर तरीका दीख्छा और जो भी हमारे कारीफनात संप्रताय का जो भी सम्मिदान है वो बताया जाता है आप भगवती आप सभी पर और आच्छे वाले भहरबाब आप आप सभी पिक्रिपा पर था है ऐसे मेरी कामना है आप सभी को आदेश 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 प्याले यह सोत्रम इंदुशे खरम क्रपा करम